जब हम सब छोटे थे, राम जन्मभूमि आंदोलन हुआ, हमारे अंग्रेजी के प्रोफेसर थी इलाबेन शाह, तो जब शिला पूजन का कार्यक्रम था तो इलाबेन को मैंने निमंत्रित किया। मैं को पूजन तो मैं कर देती हूं मगर, मगर मेरा भूत भी राम मंदिर नहीं देख पाएगा। जब भूमि पूजन हुआ तो पचासी साल की इलाबेन का फोन आया, अमित भाई साच अर्थ में राम मंदिर बनने की शुरुआत हो गई है। कोई नहीं मानता था, धारा 370 हटे कोई नहीं मानता था, Triple Talaq समाप्त हो कोई नहीं मानता था, सीएए इस देश में आए कोई नहीं मानता था। इस देश के अंदर भाजपा की सरकार है, कॉमन सिविल कोड बनाने की दिशा में आगे जाए कोई नहीं मानता था। सारे हमारे वैचारिक आधार को पूर्ण करने का काम Narendra Modi जी ने किया है, Bharatiya Janata Party ने किया है। मगर अभी भी मिशन अधूरा है। मैं पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी में उड़ीसा में भुवनेश्वर में मैंने कहा था कि 5-10 साल में Bharat को महान बनने की प्रक्रिया नहीं होती, 30 साल तक Panchayat से लेकर Parliament तक Bharatiya Janata Party आती है, तभी Bharat माता को Vishwa Guru के स्थान पर हम बैठा हुआ देख सकते हैं। मित्रों, हमारे सामने एक लक्ष्य है, इस देश को हर क्षेत्र के अंदर सर्वप्रथम करना, दुनिया में सर्वप्रथम करना। वो लक्ष्य की परिपूर्ति के लिए हम राजनीति में आए हैं। किसी की तरह सत्ता प्राप्त करने के लिए पिताजी के सिद्धांतों, पार्टी के सिद्धांतों और पार्टी के कार्यकर्ता को धोखा देकर मुख्यमंत्री बनने के लिए हम नहीं आए। हम Bharat माता को परम वैभव पर ले जाने के लक्ष्य के लिए आए।